Hello and welcome to cook with Premlata. आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं बैगन आलू की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। उसके लिए देखिए मैंने तेल गरम किया है, तेल में जीरा डाल दिया है और ये दो प्याज है जिसको मैंने लंबा लंबा काटा है और इसको अच्छी तरह से लाल करूँगी, भूरा गुलाबी लाल करना है। और आलू है मेरा, तीन आलू है, तीन आलू को मैंने काटा है, महीन महीन काटा है छोटा छोटा। और एक बड़ा बैगन था मेरा, उसी बैगन को मैंने इसमें डाला है। तो बैगन को मैंने थोड़ा लंबा लंबा काटा है और बैग आलू को छोटा छोटा। तो स्लाइस में बैगन देखते हैं तो अच्छी लगती है, तो वैसा ही मैंने लंबा लंबा बैगन काटा है। और सब्ज़ी बनने में बहुत टाइम नहीं लगता है, मेरा ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट के अंदर पूरा सब्ज़ी बन के तैयार हो गया था। और ये देखिए, ये लंबा लंबा मैंने बैगन काटा है और बैगन में कीड़े होते हैं तो देख के काटा करिए, थोड़ा ध्यान देना पड़ता है क्योंकि बैगन को चीरा लगा के देखना पड़ता है, चेक करना पड़ता है क्योंकि छोटे छोटे कीड़े भी होते हैं इसमें। तो इसमें मैंने चेक किया है बैगन को, मेरा बैगन बहुत साफ़ सुथरा था और ऐसे लंबा लंबा काटा है मैंने। और ये अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट है जिसको मैंने एक से दो चम्मच अब अपने स्वाद के अनुसार क्वांटिटी देख के डालिएगा। सब्ज़ी जितना क्वांटिटी में रहता है उस हिसाब से आप इसको डालिए, बनाइए। और ये देखिए बच्चे भी खाते हैं तो उस हिसाब से मैं डालती हूँ। और ये देखिए इसको थोड़ा देर भूनना है, ढक ढक के मैं ढक ढक के पकाऊंगी। और साथ में मैंने नमक भी डाल दिया है। तो मैंने कहा आपसे बहुत जल्दी सब्ज़ी बन जाती है। और साथ में मैं टमाटर का प्यूरी बनाई हूँ, तो दो टमाटर का प्यूरी इसमें इनफ था, तो दो तो टमाटर का प्यूरी बनाया है मैंने। और अदरक लहसुन मिर्च का प्यूरी है, सबको मिला के अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है। और अच्छी तरह से इसका मिक्स करने के बाद ये पता चल जाता है कि कितना देर तक हमको भूनना है। और साथ में मैंने मसाला भी डाल दिया है, ऐड कर दिया है। तो मसाला आपको जितना अकॉर्डिंग है, ज़्यादा मसाला चाहे तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच हल्दी या दो चम्मच मसाला डाला है। और ये देखिए इसको धीरे धीरे करके इसी तरह से मिक्स करते जाइए और हल्का पानी आप डालिए तो आप चाहे तो इसको सूखी सब्ज़ी भी बना सकते हैं। मैंने थोड़ा रसादार बनाया है और इसकी सूखी सब्ज़ी भी बहुत अच्छी लगती है। और इस तरह से मसाले को अच्छी तरह से इसको अलट पलट करके भूंजना है ताकि इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। मसाला ज़रूर आप भूंजा करिए ताकि सब्ज़ी का मेन ये है स्वाद आने का रीज़न सब्ज़ी में मसाला। मसाला अच्छी तरह से अगर भुंजाया है तो ही सब्ज़ी में स्वाद आता है। और ये देखिए बहुत अच्छी तरह से मैंने इसको भूंजा है। और जब सब्ज़ी मसाला अच्छी तरह से भुंजा गया है तब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। जितना ज़रूरत है मुझे पानी की उतना ही मैं पानी डालूँगी।
और बैगन तो बहुत जल्दी पक जाता है। और ये देखिए मेरी सब्ज़ी पक गई है और मैं हल्दी सॉरी धनिया से मैंने इसको गार्निश कर दिया है। और आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching my video. Bye.